तो हेलो एविवन, वेलकम टू लेर्नस पॉइंट, आज हम स्टार्ट करेंगे कैलेंडर के प्रैक्टिस क्वेशन का फूर्थ दे है आज और यहां पर हम लोगों का सारा टॉप 50 क्वेशन कंप्लीट होने वाले हैं, तो चलिए स्टार्ट करते हैं, यह फूर्थ दे का प्रै चेंज कर लेते हैं, इस हम का इंगर्शा, 31st January, 2007 को कौन सा दे था, सिंपल यह क्वेशन पूचा गया है, रेंडम डेट है तो हम लोग यहां पर क्या कर सकते हैं, हम यह यह उस कर देंगे यहां पर वो वाला फॉर्मूला जो हम लोग पढ़ेते हैं, स्टार्टिंग में, द था, 31, प्लेस, इयर, जो कि सिर्फ टू डिजट रहना है, वो भी राइट साइड से क्या होगा, 7, 7 को डिवाइड करेंगे 4 से, तो 1 टाइम में जा रहा है, और जो भी रिमेंटर बच्रा उसको यहां पर लेना नहीं है, प्लेस, मन्त का कोट, जन्वरी, 2007 है, तो 2007 कौन सा यह है, लीप यह है या ओडिनरी यह है, ओडिनरी यह है, तो ऐसे में हम यहां पर क्या करेंगे, जन्वरी का कोट 0 लेंगे, ओडिनरी यह में, प्लेस, 2007, तो यह तू थाउजन है, उसका कोट जाएगा 6, 6 यह सारे को एड़ान करके 7 से डिवाइड कर देना है, चली करते है 7 प्लस 6, 13, प्लस 1, 14, 14, और यह 1, 15, कैरी 1, 3 और 1, 4, बाइ 7, जब इसको डिवाइड करेंगे, तो 42 है, जो लास्ट डिविजिबल हो रहा है 7 से, बच कितना रहा है, आर कितना बच रहा है, आर यहां पी बच रहा है, 3, और यह जो 3 है, 3 का कोट है यहां पर, वेडनेस दे 3 का कोट है यहां पर, वेडनेस दे, so वेडनेस दे is the correct answer, D is the correct option, clear है, यही डाउच, चली आगे बढ़ते हैं, 46 हो गया, 47 What day of the week on 29th June 2010, same यही फॉर्मूले यूज करना है, चलीए करते हैं, 29th June 2010 29th year 2010 है, तो 10, डिवाइड करेंगे 4 सा 2 टाइम्स में, जून है तो यहां पर अब याद होगा आप लोगों को, मन्थ जब यहां पर करवाए थे 033614625035, यह था इसका कोड, मन्थ वाइस, जून है, जून छटा महीना क्या जाएगा, 4 है इसका कोड, तो जून का कोड 4 है, प्लस 2010, 2000 से ज्यादा, तो इसका कोड आएगा 6, यह सारे को एड ओन करके, डिवाइड कर देना है किस से, 7 से, चलिए करते हैं, 9 प्लस 0, 9, 9 प्लस 2, 11, 11 प्लस 4, 15, 15 प्लस 6, 21, 1 केरी 2, 2, 1, 3, 2, 5, by 7, लास्ट डिविजिबल जो चीज हो रहा है, 7 से वो है, 49, तो बच कितना रहा है, और वो बच रहा है, 2, 2, 2 means Tuesday, 0 Sunday, 1 Monday, 2 Tuesday होता है, तो 2 means Tuesday, 2 means Tuesday, Tuesday is the correct option, this is the correct answer, okay, Tuesday आया, यह क्लियर है, चलिए आगे देखते है, 47 होगे, 48, What day of the week is on 5th February, 2008, यह भी random है, सिम यही फॉर्मॉला यूज करेंगे, इसमें 5th February, 2008, ओके, 5 प्लस 2008 है, तो 8 लिखेंगे, डिवाइट करेंगे, टू ताइम्स में चला जाएगा, February, यहां पर अब धियान देंगे, 2008 जो है, वो एक लीपियर है, तो लीपियर में February का code क्या था, तो लीपियर में February का code January और February चेंज हो करके, 6 और 2 बना था, तो यहां पर भी चेंज हो करके, क्या हो जाएगा, 2 आएगा February का code, प्लस 2000 है, तो इसका हो जाएगा 6, और यह सभी को add-on करके, 7 से, डिवाइट कर देंगे, चलिए करते हैं, 8 प्लस 5, 13, 2, 15, 16, 17, 17, प्लस 6, 23, डिवाइट करेंगे 7 से, लास्ट जो divisible हो रहा है, जो 21 हो रहा है, तो बचा कितना, 2, 8 कितना बच रहा है, 2, और 2 means क्या था, Tuesday था, 2 means Tuesday, so Tuesday is the correct option, C is the correct answer, clear है, Tuesday होगा इसका answer, यानि कि 5th February 2008 को Tuesday था, चलिए आगे बढ़ते हैं, 48 हो गया है, 49, what will be the day of the week on 15th August 2021, यानि 2021 में 15 August में कौन सा दिन हो सकता है, तो चलिए 15th August, 2021, चलिए देखते हैं, August 15, 2021, तो 21 लिखेंगे, divisible है, यह पूरी तरह से तो नहीं, लेकिन 5 times में जा सकता है, 20 तक, अब यहाँ पर month code लिखेंगे, month है August, August का code क्या है, यहाँ पर leap year है, तो बस January और February का चिंज होता है, बागी सबका same होता है, August कौन समन्त होता है, आटवा महिना, आटवा महिना का क्या है, यहाँ पर code 2, तो August का code क्या हो जाएगा, 2 plus, 2021 है, यह नहीं 2000, code आएगा इसका 6, अब यह सारे को add-on करके 7 से divisible है, चलिए चेक करते हैं, 7 से divisible है या नहीं, 6 plus 1, 5 plus 1, 6, 7 plus 6, 13, 13 plus 6, 19, 19, 19 का 9 कैरी 1, 1 plus 2, 3, 3 और 1, 4, 49, 7 से divisible है, पूरी तरीके से, आर क्या जाएगा, 0, यह पूरी तरीके से divisible है, जो remainder कुछ नहीं होगा, 0 हो जाएगा, और 0 का मतलब होता है, यहाँ पर Sunday, जीरो का मतलब हो रहा है, यहाँ पर Sunday, means 2021 में 50 नगस्त को, कौन सदे था, Sunday था, A, So, Sunday is the correct answer, A is the correct option, clear है, चलिए आगे देखते हैं, Question number 50, if it was a Monday on 1st January 2018, then what was the day of the week on 31st December 2018, अब यहाँ ध्यान देंगे, अगर 1st January, 1st January 2018 को Monday था, तो फिर 31st December 2018 को कौन सदे होगा, यह पूशा गया है, इसमें यहाँ ध्यान देंगे, तो पता चलेगा, year जो है, वो same है, किसी भी month का, अगर जब year same हो, तो starting के class में बताये ते, यहाँ ध्यान देंगे, कि किसी भी month का, किसी भी year में अगर same हो, तो उसका first month का first day, और last month का last day same होता है, कैसे होता है, इसके लिए भी हम लोग चेक किये थे, जब हम लोगों को 365 days निकालना था, यह 2018 है, मिन्स इसमें 365 days होगा, 365 days है, इसको seven से जब divide करते हैं, one week में, यहाँ पर थ्यान देंगे, one week में seven day होता है, और पूरे one year में, यानि 365 days में total 52 weeks होते हैं न, 52 weeks होते हैं, लेकिन एक week में अगर seven day होता है, तो 52 week में 364 days ही हो पाएगा न, one week में अगर seven day, तो 52 weeks में 364 days, but problem यहाँ पर यह हो रहा है कि एक साल में 364 days नहीं, 365 days होता है, means अगर यह मेंना मंडे से सुरू हो रहा है, मंडे से संडे, मंडे से संडे अगर चलते जा रहा है, यानि इस साल का first January मंडे से सुरू होते गया है, तो last Sunday कब आएगा, 364th day को Sunday होकर के complete हो जाएगा यह पूरा week, और इस दिन कौन सा तारिक होगा, 30 December होगा, जब Sunday होकर के complete हो जाएगा, तो इसका मतलब इसी के अगले दिन, अगर यह Sunday होकर के complete हो गया यह पूरा week, 30, 52 week complete हो चुका है, 364 days complete हो चुका है संडे तक, तो next day क्या होगा, संडे के बाद Monday, और यह वाला cancer day होगा, 31st December, वही 31st December जो की last को first January को आया था, तो इसका मतलब की जो day, किसी भी ordinary year में, जो day, first month के first date को होता है, वही वाला day, last month के last date को भी होता है, तो अगर यह वाला दिन, Monday था, तो यह वाला दिन भी क्या होगा, यह वाला दिन भी क्या होगा, Monday होगा, क्या होगा, Monday ही होगा, A is the correct option, Monday होगा, clear होगा, तो किसी भी ordinary, ordinary year का, first month का first day, और last month का last day, same होता है, ordinary year में, लीप एर में एक दिन आगे बढ़ जाता है क्यों क्योंकि एक दिन वो कौन से लगा ले लेता है February का 29th February ले लेता है चलिए अब यहां देखते हैं It was Sunday on 1st January 2017 Then what was the day of the week on 31st December 2017 ये भी बिल्कुल सेम नहीं है 2017 है ना 1st January Year 2017 को Sunday था Okay Sunday तो फिर यही Year 31st December को ही इसी साल 2017 को ही कौन से ले होगा ये पूचा जा रहा है तो यहां पर भी दियान देंगे 2017 जो है वो एक Ordinary Year है Ordinary Year में अभी बतायते हैं कि First Month का First Day और Last Month का Last Day सेम होता है तो अगर इस दिन Sunday है तो इस दिन भी क्या होगा इस दिन भी Sunday ही होगा इस दिन भी Sunday ही होगा C is the correct option Okay Clear है तो means 2017 में 1st January और 31st December सेम था Sunday यहां पर 1st January 2016 को अगर Friday था तो फिर 1st January 31st December 2016 को कौन सा वाला डे होगा चलिए यहां देखते हैं 1st January 2016 को Friday था Okay Friday था तो फिर 31st December 2016 को कौन सा डे होगा यह पूशा गया है तो अब यहां पर ध्यान देंगे यहां पर ध्यान देंगे क्या बोला जा रहा है 31st December यहां पर यहां पर कौन सा है 2016 है जो की एक लीप एर है और लीप एर होता है बीच में इसका मतलब February एक होगा 29th February 29th February एक्स्ट्रा जाएगा यहां पर जिसके कारण जो भी दिन जिस तारीक को होना था वो एक एक दिन शिफ्ट हो जाएगा एक एक दिन आगे बढ़ जाएगा तो यह भी क्या होगा एक दिन आगे बढ़ जाएगा यानि फर्स्ट और लास्ट डे जो सेम होना था वो सेम ना होकर कि एक दिन आगे बढ़ जाएगा और वो क्या हो जाएगा Friday के जस्ट अगले दिन कौन सा दे हो जाएगा, वो हो जाएगा Saturday, वो हो जाएगा Saturday, means 2016 में 31st December को Saturday होगा, कब जब 1st January, Friday था, तो यहाँ पर एक दिन आगे बढ़कर के Saturday हो जाएगा, so A is the correct option, clear है, समझ गया है, इसमें total 364 दे जब complete हो जाएगा, Sunday तक complete हो जाता, तो फिर Sunday तक complete नहीं हो गए, यहाँ पर Friday से start हो था ना day, तो Friday से start हो तो Saturday, Thursday तक complete होगा, Friday से जब start हो तो Saturday, Thursday तक complete होगा, इसका, एक हफ्ता complete होगा Thursday तक, अगर one week Thursday तक complete हो रहा है, तो next day, 365 वाला नंबर का जो दिन होगा, यह कौन सा दे होगा, यह हो जाएगा Friday लेकिन ये एक leap year है, इसका मतलब 366th day भी होगा, तो इस दिन क्या हो जाएगा? Saturday, और ये जो last day होगा, यही होगा 31st December, यही होगा 31st December, leap year का, और ये है Saturday, यहाँ पर भी आया Saturday, इस तरीके से ये complete होता है, चलिए अब आगे देखते 52 complete हो गया है, 53, 15th August 2013 को कौन सा डे था, चलिए निकालते 15 August 2013 को, 15, 2013 है, 13 लिख दी है, 13 को 4 सो डिवाइड करेंगे, 12 होगा, कटे का बाद last में, 3 times में ठीक है, next August, August का क्या था, code 2 था, 8 month 2, next, 2000 है, तो इसका हो जाएगा, 6, डिवाइड कर देंगे, 7 से, चलिए करते हैं, add on, 5 प्लस 3, 8, 8 प्लस 2, 10, 10 प्लस 9, 19, carry 1, 1 प्लस 1, 2, लूप 2 प्लस 1, 3, 39, डिवाइड बाइड 7, last में, r क्या आ रहा है, 35 हो का last divisible 7 से बस रहा है, 4, तो r क्या रहा है, यहाँ पर, 4, r जो है वो, 4 है, और 4 का मतलब होता है, Thursday, 4 का मतलब, Thursday होता है, last class में भी हम लोगों ने देगा था, 0 मिन संडे, code था, 1 का Monday था, 2 का Tuesday था, 3 का Wednesday था, 4 का Thursday था, जो कि अभी यहाँ लिखे हैं, 5 का Friday था, और 6 का था Saturday, clear है, तो यही वाला यहाँ पर लिलिख चुके हैं, ठीक है, Thursday, last होगा, इसका मतलब कि 15th August 2013 को Thursday था, so A is the correct option, clear होगा, Thursday हैं यहाँ पर, answer, चलिए, next देखते हैं, question number 54, what was the day of the week on 26th January 2012, अब 2012 में 26th January को कौन साड़ी होगा, चलिए, देखते हैं, 26th January 2012, यह पूछा गया है, तो अब यहाँ पर ध्यान देएंगे, 26th plus January है, तो पहले 2012 यहाँ लिखेंगे, divisible होगा, totally, three times में, फ्लोट से, अब January जो है, अब एक, ordinary year नहीं है, leap year है, तो leap year जब था, तो January का कोड यहाँ पर क्या लिए थे, याद है, देखिए, January का कोड लिए थे, 6, तो यही वाला यहाँ पर भी use करेंगे, January का कोड क्या हो जाएगा, 6, plus 2000 है, तो इसका भी कोड, 6, अब यह सारे को add-on करके, 7 से divisible कर देते हैं, देखते हैं, होता है कि नहीं, 6 plus 2, 8, 8, 12 plus 8, 20, 20 plus 3, 23, carry 2, 2 plus 1, 3, 3, और carry 2, 5, डिवाइट कर देंगे, 7 से divisible है क्या, नहीं, last divisible 49 है, तो 49 plus 4, 53 होगा, 49 plus 4, तो यहाँ पर 4 आ रहा है, डिवाइट करेंग, 4 आ गया, तो यह 4 जो है, वो क्या है, R है, 4 जो है वो, R है, R यानि 4, और 4 यानि की कौन सा दे था, वो था, Thursday, Thursday is the correct answer, C is the correct option, means, 2012 में, 26th January को, कौन सा दे था, Thursday था, clear हो, यह करना था, आम लिवों को, चलिए आगे देखते हैं, 55 number, If it was Saturday on 10th November 2018, then what was the day of the week on 15th August 2017, अब यहाँ पर धियान देंगे, 10th November 2018 को अगर Saturday था, तो उसके पिछले साल, 2017 में, 15 August को कौन सा दे था, चलिए देखते हैं, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग को कुछ करना होगा, change, देखिए, क्या करना होगा, बताते हैं, 10th November 2018 को यहाँ पर Saturday है, चलिए है, ठीक है, next, चाहिए क्या, 15th August 2017, यह पूछा गया है, तो एक काम करते हैं न, इस साल का, इस साल का November का हम लोगों की पास दे दिया हुआ है, इसी साल का August का भी निकाल देतें, 15 August का, और 1 यह माइनस कर देंगे, चलिए, 15th August 2018, यहाँ पर पहले निकालते हैं, तो उसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, आइए देखते हैं, 15th August 2018, नमेंबर से 18 बे, पहले पीछे जाने में प्राब्लम होता है, तो आगे चले जाएंगे, जितना दे आएगा, उत्राइस में सा माइनस कर देंगे, तो चलिए, देखते हैं, 15th August, ओगस्ट में 15 देज पार हो चुका है, ओगस्ट होता है, 31 देज का उसमें 15 जा चुका है, 16 दिन बत्राइस में 16, प्रस, September, August, 2, October का 3, और November का 10 तक महुंचे, तो 10 तक ले लेंगे, अब यह सारे को add-on करके 7 से डिवाइड करते हैं, चलिए द 1 प्लस 1, 2, 2 और 1 कहरी था 3, अब यह सको 7 से डिवाइड कर रहा हैं, तो कितना आ रहा है, लास्ट डिविजिबल जो हो रहा है, वो 28 हो रहा है, तो बच कितना रहा है, 3, यह 3 क्या है, आर है, यह 3 क्या है, आर है, 3 बच रहा है, में Saturday माइनस 3 करेंगे, क्यों, क्योंकि November से August आर से फ्लस डिन करेंगे, Saturday से एक अर दिन कम, Thursday से भी एक और दिन कम, Wednesday से थर्च यहां पर क्या हला है, Wednesday, क्या रहा है यहां पर, Wednesday, अब यहां पर ध्यान दीजे, Wednesday आया, वेडनेस दे आ गया 2018 के 15 ओगस्ट को अब यहां पर थ्यान देंगे 2018 में 15 ओगस्ट को अगर वेडनेस दे था तो 2017 में कौन सा दे होगा तो यहां से हम लोग डिरेटली कर सकते हैं एक दिन माइनस क्योंकि एक साल जब कम्प्लीट होता है तो वन और डेज आगे जाता है वन औ अगर दिन 2017 को था उसकी एक दिन आगे 2018 को भी हुआया है सेंव डेट में सें मन्थ में यह दोनों सेम शेम है तो यान yay कि 15 2017 को जो भी डे होगा उसके एक दिन आगे बढ़़दर क्या ओए 15th August 2018 को तो वो एक दिन क्या था Wednesday तो इसके एक दिन पहले क्या हुआ होगा क्या हुआ होगा Tuesday इसका मतलब कि 15th August 2017 को Tuesday था क्या था Tuesday था दूसरा option प्रूफ के लिए हम लोग यहां पर यह कर सकते हैं 2017 से 18 में जाते हैं तो 2017 को और 18 में पहुंच चुके हैं इसलिए 18 से 19 के लिए नहीं लेंगे तो वन आया है और 2018 से 17 में पीछे जा रहा है इसलिए यह बन को माइनस कर देंगे तो वेटनस्डे में से वन गया तो Tuesday आगया ऐस नहीं होगा इसका आंसर मिंस 15 ओगस्ट 2017 को Tuesday था यह रहा है ठीक है क्लास तो आज के लिए बस इतना ही कम्प्लीट हो गया और यहां से हम लोगों का कम्प्लीट हो जाता है कैलेंडर का टॉफ 50 क्वेस्टेंस जो कि सारे एक्जाम के लिए जितने भी कॉंप्टिटिव एक् और चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब कर दोर कर दीजेगा ओके थैंक यू